लोग सबस चुनाव में अब एक साल से भी कम का वक्त बचा हुआ है सभी पार्थिया अपनी अपनी तयारियां में जुटी हुई है इस बार बिजेपी को सत्ता से बेदखल करने के लिए बिहार के सीम ने नया फॉर्मूला निकाल लिया है इसी फॉर्मूले के तहट वो विपक्षी एक्ता की महा बैठक करनी जा रही है और इस महा बैठक में डेड़ दरजन विपक्षी दल की दिगच नीता शामिल होंगे तो इस बैठक को लेकर क्या है प्लान और महा बैठक से क्यों डरी हुई है बिजेपी देखे पूरी खबर इस रिपोर्ट में पहुँच जाएंगी सबसे पहले मम्ता आजार जेडी चीफ लालू यादफ से मुलाकात करेंगी फिर 23 जून को सियम आवास में ये बैठक सुबह 11 बजे से शाम 4 बजे तक चलेगी जरूरत पड़ी तो समय बढ़ाया भी जा सकता है बैठक में स्वागत भाशन नितिश कुमार देंगे तो कॉंग्रेस नेता राहूल गांदी के भाशन से इसका समापन होगा विपक्षी नेताओं की 23 जून को होने वाली बैठक को लेकर पटना के सड़क पर एक पूस्टर लगाया गया है जिसमें कॉंग्रेस नेता राहूल गांदी फ्लाइंग किस देते नजर आ रहे हैं राहूल गांदी को महबत वाला नेता बताया गया है पूस्टर में कॉंग्रेस अध्यक्ष माली कारजुन खडगे को नेता कारेकरताओं से मिलने वाला बताया गया है इन तमाम बातों से एक बात तो तैह है कि 2024 में होने वाले लोग सबाचुनाव में बीजेपी केंडर में फिर सत्ता में वापसी कर पाएगी या नहीं ये तो देखने वाली बात होगी लेकिन 2014 और 2019 में जो देश में मोधी लहर की आंधी चली थी 2023 में वो खत्म होती नजर आ र झाल झाल